पंडी जी आज हम चर्चा कर रहे हैं बीमारियों के बारे में कैसे जोतिस्ट का लाव लेकर के बीमारियों को दूर किया जा सकता है पंडी जी जैसे कुछ लोगों को हड्डियों से संबंदित परेशानी होती है खास कर महिलाओं को तो अगर हड्डियों से संबंदित परेशानी है तो उन्हीं क्या सरल उपाय करना चाहिए? प्रवीन जी होता क्या है कि जब महिलाएं गर्ववती होती हैं और बच्चा उनके गर्व में होता है तो उनके शरीर से कैल्शियम बहुत घड़ जाता है इसलिए आम तौर पर डिलेवरी के बाद लंबे समय तक हड्डियों की समस्या उन्हें परेशान करती है क्योंकि जो कैल्शियमं कंपाउंड है उनके शरीर से कम हो जाता है और सामानिता जोतिश में अगर हम देखें तो चंद्रमा कलिशिम कंपाूंट को कंड्रोल करता है सूरी हड्ढियों के स्रक्टर को चंड्रोल करता है और सूरी जैसा मैंने पहले भी कहा कि देखिए किसी भी आदमी का जीवन हो दुनिया में पूर ये उसके स्वास्त के लिए बड़ा एहम है तो जिन महिलाओं की कुंडली में चंद्रमा बिगड़ा हुआ है उनको गाइनिक प्रॉब्लम तो होगी ही उनको केलिशियम कंपाउंड की भी समस्या होगी और अगर सूरी भी गरबढ़ है तो हड्डियों में दर्द की चलने फिरने में दिक्कत जोडों का दर्द ये सब समस्याएं उनको परिशान करती हैं अगर आप महिला हैं और हड्डियों के दर्द से जूज रही हैं हड्डियों का दर्द है स्पाइनल कॉड में है जोडों में दिक्कत है दर्द बहुत होता है हड्डियों की तकलीफ होती है तो क्या उपाय करें रोज सवेरे तूर्य भगवान को जल अर्पित करें तादा जल प्लेन वॉटर इसके बाद तूर्य देव के सामने खड़े होकर या बैठ करके एक बाद हनुमान चालिसा का पाठ करें दूध वाली जो चीजें है दूध है दही है पनीर है इसका प्रियोग थोड़ा जादा करें और सलाह लेकर के एक मोती या एक मारिक्य दोनों नहीं या तो एक मोती या तो एक मारिक्य अगर आप धारन करें तो आपको लाब होगा गुलाबी रंग के वस्त्रों का प्रियोग जादा करें जिन महिलाओं को हड्डियों में दर्द की शिकायत है उन्हें थोड़ा सा परिश्रम करना होगा उगते हुए सूरी के सामने उसकी रोशनी में बैठें अपनी पीठ करके सूरी की रोशनी हमेशा पीठ की तरफ से ली जाती है तो उगते हुए सूरी के सामने सुबह जल्दी से जल्दी उठ करके सूरी की रोशनी में पीठ करके बैठें उन्हें काफी लाब होगा दूसरा एक तरीका ये है कि आप नहाने के लिए पानी का इस्तमाल करती हैं एक बाल्दी पानी भर करके सूरी की रोशनी में रख दीजिए और जब एक घंटे तक सूरी की रोशनी उस बाल्दी के पानी में पढ़ जाए तब वो जल पूरी की रोशनी से चार्ज हो जाएगा उस जल से आप नहाना शुरू करें अगर आप ऐसा नियमित रूप से करें तो आपकी हड़ियों की स्वचा की स्किन की समस्या ठीक होगी आखों की स्थिती में श्थुधार होगा शरीर दर्द से आपको बहुत जल्दी निजाद मिलेगी एस्टो तक आप पर आपको मिलेगा भविश्य से जड़े हर सवाल का जवाब डाउनलोड कीजिए एस्टो तक एप और चिटकी में जड़िए इंडिया के बेस्ट एस्ट्रोलोजर से